एक छोटी सी चांदी की, पीतल की या किसी भी मेटल की मछली आपके जीवन में कितने चेंजेस ला सकती है, आपने कल्पना नहीं की होगी। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ घर में मछली को रखने के फायदे। मेटल की मछली aquarium रखने के तो फायदे होते ही होते हैं अगर आप लाइव रखते हैं, लेकिन जो लोग aquarium नहीं रख पा रहे हैं वो लोग भी घर में रख सकते हैं मेटल की, या तो चांदी की मछली या तो पीतल की मछली या फिर किसी भी मेटल की मछली इस फॉर्म में इस तरह से आप भी अपने घर में रख सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं SHALINI VARMA। आज आपको बताने जा रही हूं घर में रखी हुई इस मछली के फायदे, क्या फायदे हो सकते हैं अगर आप मछली को रखते हैं। मछली क्या है? fish क्या सिंबॉलिक है? fish रीबर्थ का प्रतीक है। fish प्रतीक है हमारे हायर सेल्फ से हमारे कनेक्शन का, हमारी अच्छी हेल्थ का, हमारी वेल्थ का, हमारे लिए गुड लक को अट्रैक्ट करने का प्रतीक है। तो यानी जहां पर आप रखते हैं इस तरह की fish, वहां पर ये सारी चीजें अपने आप अट्रैक्ट होके आती हैं। जब आप एक aquarium रखते हैं ना अपने घर में और उसमें fish मर जाती है तो क्या कहते हैं, अपने ऊपर आई हुई बला को, बाधा को उसने अपने ऊपर ले लिया, यानी कि आपको सुरक्षित रखती है मछली। इसीलिए हम aquarium भी घर में रखते हैं, वेल्थ अट्रैक्शन के लिए तो रखते ही रखते हैं, लेकिन वेल्थ के साथ साथ आपको प्रोटेक्शन भी देने का काम करती है fish. तो कैसे घर में रखें मछली? अगर देखा जाए तो बहुत खास है। मछली कहाँ रहती है? पानी में। और पानी क्या है? वेल्थ का प्रतीक। तो यानी पानी या पानी से जुड़ी कोई चीज जब आप घर में रखते हैं तो अपने लिए अट्रैक्ट कर रहे होते हैं वेल्थ को। तो आप घर में इस तरह से कोई एक fish ले लें, चाहे कैसी भी, सिल्वर की ले पाए तो चांदी की ले लें, बहुत ही अच्छा है। चांदी की मछली का तो बहुत ही अलग महत्व होता है। चांदी की मछली को तो वैसे भी बहुत ज्यादा शुभ माना जाता है। काफी जगह ऐसी हैं जहां पर चांदी की मछली को शुभता का प्रतीक मानते हुए शादी ब्याह में और बाकी जो भी उत्सव हो रहे होते हैं उन सब में चांदी की मछली को जरूर रखा जाता है प्रतीकात्मक रूप से। यूपी के कुछ पार्ट देख लें, बुंदेलखंड का एरिया देख लें, वहां पर चांदी की मछली के बगैर आपका कोई धार्मिक उत्सव, कोई अच्छा रिलीजियस फंक्शन हो ही नहीं सकता। चांदी की मछली यानी शुभता का प्रतीक। तो इस तरह चांदी की मछली तो बहुत खास होती है, पर चांदी की ठोस मछली आप लेते हैं तो थोड़ी सी कॉस्टली तो पड़ती है, तो अगर जो लोग ले सकते हैं वो ले लें, जो लोग नहीं ले सकते तो वो लोग मेटल में ले सकते हैं, पीतल में ले लें या इस तरह की गोल्डन पॉलिश में ले लें। सिल्वर पॉलिश में भी आती है, आप सिल्वर पॉलिश में भी ले सकते हैं। जैसी fish आपको मिल जाए आप उस तरह से fish ले लें। अब fish करेगी क्या?
fish को जब आप लें तो रखें इसको घर के नॉर्थ में या फिर नॉर्थ ईस्ट में। नॉर्थ डायरेक्शन या नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में ही इसको रखना है, क्योंकि वाटर की दिशा है, पानी की दिशा यानी कि करियर की दिशा। तो वहां पर अगर आप रखेंगे तो किसी भी तरह की अगर आपके जॉब में, करियर में, बिजनेस में कोई भी अड़चन आ रही होगी तो वो दूर होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि आपने उस जो डायरेक्शन है उसका एलिमेंट आपने रख दिया है। तो आप नॉर्थ में रख दीजिए या फिर नॉर्थ ईस्ट में रख दीजिए। अब मछली क्या करेगी? सबसे पहली चीज आपके लिए वेल्थ को अट्रैक्ट करेगी। जहां पर aquarium रहता है, कहते हैं वहां पे मनी का फ्लो बहुत अच्छा रहता है, इसीलिए vastu fengshui हम aquarium को बहुत इस्तेमाल करते हैं हेल्थ के लिए और वेल्थ के लिए। तो अगर aquarium नहीं रख पा रहे हैं तो आप सिंबॉलिकली fish रख सकते हैं। fish रखिए और उससे भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। सबसे पहला इफेक्ट होगा आपके लिए मनी फ्लो, कैश फ्लो सबसे ज्यादा बढ़ेगा और हर डायरेक्शन से नई इनकम आपको शुरू हो जाएगी। तो ये तो वेल्थ के लिए आपने रखा। अगर मान लीजिए हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आ रही है तब भी वहां पर रखी हुई मछली आपके लिए बहुत काम करेगी। अगर हेल्थ का इशू घर में ज्यादा रहता है तो आप ईस्ट में भी इसको रख सकते हैं, ईस्ट डायरेक्शन में रख दीजिए अगर केवल हेल्थ का इशू है तो। अदरवाइज आप इसको नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट में ही रखेंगे। बाकी हेल्थ वेल्थ के लिए, वेल्थ के लिए सॉरी, प्रॉस्पेरिटी और वेल्थ के लिए नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन होती है। जिन लोगों का बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा तो वो लोग इसको ऐसी डायरेक्शन में, ऐसी जगह पे रख दें कि जब आप शॉप खोल के अपने दुकान में अंदर घुसे तो सबसे पहली निगाह आपकी मछली पर पड़े। कोशिश करिए जिनको भी बिजनेस की प्रॉब्लम है वो उसको ऐसी जगह पे रख ले, या फिर ध्यान रखें कि जब हम अपनी दुकान में घुस रहे हैं तो हम मछली को सबसे पहले निगाह डालेंगे। आपने मान लीजिए नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट में रखी है तो दुकान खोलते वक्त सबसे पहले उसी डायरेक्शन में देखिए, उससे आपकी बिजनेस की जितनी प्रॉब्लम्स होंगी वो धीरे धीरे सॉल्व होंगी, आपकी दुकान पे कस्टमर बढ़ेंगे, आपकी बिक्री बढ़ना शुरू हो जाएगी। तो ये बहुत अच्छा प्रतीक होता है वेल्थ के लिए। आप चांदी की मछली या मेटल की जो भी मछली लेते हैं उसको अपने पर्स में भी डालकर रख सकते हैं। इस तरह की छोटी मछली आप अपने इससे और छोटी भी ले लें अगर आप पर्स में कैरी करते हैं तो, तो आप ऐसी मछली लेके अपने पर्स में हमेशा कैरी करें, अपने साथ में रखें, कैश बॉक्स के पास में रख दें, लॉकर के पास रखें, लॉकर के अंदर भी रख सकते हैं, जहां भी मन करे वहां रखें। fish यानी कि वेल्थ का प्रतीक, जहां जहां जिस जिस एरिया में आप चाहते हैं वेल्थ और प्रॉस्पेरिटी बढ़े, मनी अट्रैक्ट होता रहे, वहां पर आप रख दीजिए चांदी की मछली या मेटल की मछली, जो आपको मिल जाए उस तरह से। तो साथियों ये है vastu और fengshui का एक बहुत ही अच्छा उपाय जिससे वेल्थ को आप अट्रैक्ट कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अपने घर में मछली जरूर रख लेंगे, क्योंकि ये छोटी छोटी चीजें हैं जो आपकी लाइफ को आसान बना रही होती हैं और इनमें कुछ ज्यादा एफर्ट्स भी नहीं लगाना होता, बशर्ते आपको विश्वास होना चाहिए। अगर आपको ट्रस्ट है, विश्वास है तो आपको ज़रूर रिजल्ट मिलता है। मैं शालिनी अगले वीडियो में फिर से मिलूंगी।